कर दो कम्यूंटर नेटवर्क सिक्यूर्टी जो होता है जिसमें हम लोग कspace कहbay अपकूर करते हैं और उसके कुछ एस्पेक्ट्स ते बहुत सारे चीजेन जब ही सब्रों क हुछन करते हैं नहीं दोSON देटा कम्टी केशन में एस बहुत सारे डेलिकेफ डेलिकेफ मेसजेसMac networking, information share होती है जब भी हम लोग किसी से कुछ भी शेयर करते हैं तो हम लोग बहुंप है चाहते हैं कि तैंक TO है घृति और सेक्विड psic कॉन बना लिए तो उस नेटवर्क को भी security की जरुवत पढ़ती है कि वह नेटवर्क को अगर open लोग access देंहेंके तो कोई उसका miss use कर सकता है तो ऐसी यहां पर security की आवश्रक्ता होती है तो यहां पर हम लोग देखते हैं तो होते हैं वो सारे चीजिए हम लोग यहां ओवर भी में डिस्कुस करेंगे तो जनरली कंप्यूटर नेटवर्क सिक्यूर्टी जो होती है जो भी जिस भी ओर्गनाइजेशन में या फिर कोई बिजनेस कर रहे हैं तो उस अर्गनाइजेशन में बहुत सारे डेटा होते हैं बहुत सारे डेटा शेरिंग ओडिए तो वहां पर उस नेटवर्क में अनुथराइज एकसे से बचाया जाता है जो भी आउटसाइड अटाइकर सोते हैं उनसे बचाने के लिए यहां पर नेटवर्क सिक्यूर्टी अगर कोई बड़ी से हम हमारी कंपनी जहां पर लाखों कंप्यूटर्स कनेक्ट है ठीक है सभी की सभी एकसेस कर रहे हैं तो उसकेस पर क्या होगा कि हम लोग को वहां पर सिक्यूर्टी बहुत हाई चाहिए तो वहां पर हम लोग वैसी ही नेटवर्क सिक्यूर्टी डिवाइसेस का यूज करेंगे नेटवर्क सिक्यूर्टी सॉप्वेश करते हैं ताकि हम लोग का जो डेटा है बाहर शेयर ना हो कोई अनुफराइज एक्सेज ना हो कोई आउटसेट अटैक ना कर पाएं तो इस टाइब से यहां पर हम लोग उसको सिक्क्योर करते हैं the network administrator controls access to the data and software on the network in network administrator assigns the user ID and password to authorize person जो भी network handle करते हैं Network administrator जो सारे के सारे data की एक्सेज को कंट्रोल करता है जो भी करेगा तो नेटवर्क अडिस्टेटर करेगा तो नेटवर्क को सिक्योर्टी प्रॉइड करता है और यहां पे जोगी पर्सन्स नेटवर्क को एक्सेस करना चाहते तो उसके लिए पॉटर्पर जाता है जो उस आइटी और पास्वर्ट से लॉग इन करके उस डेटा को एकसेस करेगा यह तो यहां पर जो हम लोग नेटवर्क की बात कर रहे हैं तो नेटवर्क में इस सिंपल सी बात है कि जो और आज रहेगा होई एकसेस कर पायेगा जैसे कि हम लोग उसको कर सकते हैं जोब लोके पास उस आइडी होगा और उसका पासवाट हो ऐंगे तब ही आइज तो इसको एकसेस कर सकते हैं इस परकार से नेटवर्क इस प्रकार से उसको सिक्योर किया जाता है कि कोई उसमें अफ्राइज एक्सेस नहों सबसे फर्स है प्राइवेसी सेकेंड है इंटीग्रेटी थार्ड है अथनिकेशन पॉर्थ और नॉन रेपूरेशन फोर टाइप के एस्पेक्ट यहां पर होते हैं मैंस हम लोग इसको टाइप भी बहुत सकते हैं टाइपस ओप नेटवर्क शेक्योर्ट है अब भी हम लोग इसको। लेकिन हम लोग यहां पर टैप्स नहीं बोलेंगे यहां पर एस्पेक्ट्स वोलेंगे लिए नेटर शेक्योर्टी के अंदर क्या-क्या में चीजें लोग फोकस करते हैं वह यहां पर दी वही है तो सबसे पहला privacy होता है, second होता है message integrity, third होता है authentication, fourth होता है non-reputation. तो सबसे बादे हम रोग डिसकस कर दे हाँ प्रिवेसी. प्रिवेसी means both the sender and receiver expects confidentially. The transmitted message should be sent only one intended receiver while the message should be opaque for other users. Only the sender and receiver should be able to understand the transmitted message as eavesdroppers can intercept the message. Therefore, there is a requirement to encrypt the message so that the message cannot be intercepted. This aspect of confidentially is commonly used to achieve secure communication. So, here we have privacy, whenever we send a message, sender and receiver will maintain privacy. privacy means that whoever we send message will know the sender will know the sender and the sender will know the message. And whoever receives it will know the message. Means, there will be communication between both of them. Third person will not know what message we send. So, the message that we send from sender and receiver is supposed to be able to send to third parties, third users, opaque. Opaic means that it will not get access to the message. It will not be able to see the message. The message will not be able to know the message. It will not be able to know the message. Okay? So, generally, the eavesdroppers are the eavesdroppers. Eavesdroppers means that they will be able to know the network. श्तवरग एसम नंजर रखते हैं उसको को बोलते है इस टॉपिंग उसको उसको बोलताइव मैं ऐस दो होते है बहुत सरे उते जैसे कि और में होते हैं कि कहरा नेट ये शेयमेल गया कि कि क्या मेल गया कि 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 तो यह सारे चीजों भी नजर रखते हैं और जैसे ही वहां पप्राइवेसी मेंटेन की जाते हैं तो प्राइवेसी मेंटेन किसे करेंगे यहां पर एंक्रिप्शन की जरुवत होती है कि जब भी कुई मैसेज सेंड होता है तो उसको हमनों कोई दूसरे इसंद्रे चेंड कर लिए कि दूसरे फॉर्म में चेंज टिये दैनुसरे नेटवर्क में हमने उसको गेज़ा और रिसीवर कर लिया दैनुसके बात वहां पर डिक्रिप्ट हो जाता है यहां पर एक एनक्र okay second point is message integrity data integrity means that the data must arrive at the receiver exactly it was sent there must be no changes in the data content during transmission either fallaciously or accident in a transit as there are more and more monetary exchanges over the internet data integrity is more crucial the data integrity must be preserved for secure communication now see here data integrity means that we have sent data like i have a pdf file sent to the receiver and it has become a pdf image the pdf has changed in the image, it should not be like that what i have sent the data exactly the same data to the receiver which sequence in which data has been sent to the sequence, it should be found in the sequence meaning exactly what data has been sent to the same data to receive the same data to the receiver to receive the same data to the receiver so here the message integrity is here when the message is transmitted it is often caused by disparaging from the provider data thensail data is already triggered by causing all types of attacks it is also attempted to do on the potential protocols and it is also attempted to develop an error also T4 कर चिस टैक को काम करते हैं तो वहां पर हम लोग को उस मैसेज को भी सिक्योर करना होता है घ्द उटन 1 ड्र मेल बेजा तियसे बहुत सारे कंपनीस वीर्ण के को हम उसके एमेल को एक्सेस करके ऐसे लिणे सब्सक्राइब नहीं पर नहीं होना चाहिए तो सब्सक्राइब कर दोंके मेल से तो जो मैसेज में नाला हुआ जो डॉक्तिमेंट उसने अटेच कि सेंब चीज रिसीवर तक रिसीव कोई भी मैलिशिसली वहां पर एक्सिदेंशली ऐसा नहीं होना चाहिए कि नेटवर्क में कहीं वो डेटा चेंज हो गया मोडिफाई हो गया ऐसा कहीं भी नहीं होना चाहिए तो उसके लिए यहां पर इंटिकरिटी के लिए भी यहां पर बहुत सारे ऐसे प्रबंद किया जाते हैं जिसके थूर मैसेज जो है हमारा सिक्क्योर जो हमारा कम्मुनिकेश होता है वो सिक्क्योर होता है end point authentication means that the receiver is sure of the sender's identity that is no imposter has sent the message मतलब जो भी receiver है उसको पता है कि sender जो है जो message को send कर रहा है वो कौन है मीस sender को जानता है receiver sender को जानता है उसकी identity जो है वो receiver को पता है कोई ऐसा फर्जी या पर कोई भी कि अगर झाल कर देता है कोई बीटा सेंट कर देता है हो सकता है आज के डेट में अगर मान के चलिए ज़िए मेरे WhatsApp में बहुत सारे लोग का ऐसे आग आइधिन सांसर लेकिन वह अंडिया का नंबर नहीं रहाता है तो उसको पर उसको अगर कोई लिकान सेंड करता है को सकता है वो खुछ के पाह। कोई ब 나 007 robbed और तो सकता है तो कोई बिसके हमें नहीं पता है एफ यह एसा बंहुंत देता है भी मिल रहे हैं रोग उसको ट्लिक करते हैं बाद में पाता चलता है कि मोबाइल है खोड़ते यह कुछ बहुत है से कुछ एक फेस्बुक का लिंक होता है पाद है पता चलते कि फेस्बुक से हम लोगा कुछ कुछ पोस्ट हो गया ऑटोमेटिक है तो इस टाप के भी यहां पर एक्टिविटीज होती है तो जब मुझ लोगार टोनों का आएडन्तिकेशनना जरूरी अटंटिकेशन मीज्स से हम लोग उसको इडेंटिटी कर पता है तो यहां पर जो एंड पॉइंट अथेंटिकेशन है फूर सेंडर और रिसीवर दूनों के लिए होता है तो रिसीवर जो है शूर होगा कि हां इस सेंडर की आइंटिटी है तब वो रिसीव करेगा अधरवाइस नहीं करेगा नहीं पूरियता हुआ आप ना नारिपरइशन नारिपरइशन ओदाव Sindarborg ещё यह होता है अजिवर लेङ सेंडिकेशों कैनपाट一न है अधर लेड जोगिए उसाह किए अदाल हिए तो रिसीवर आपका देटक सेंडर좌 असने मसेशा है ए रिसीण the burden of proving the identity comes on the receiver for example if a customer sends a request to transfer the money from one account to another account then the bank must have proof the customer has requested for the transaction okay generally non-reputation मतलब क्या होता है कि जो भी sender है अगर किसी receiver को message send करना चाहता है कोई भी network कोई भी receiver मना नहीं कर सकता कि मैं इसका message को receive नहीं करूंगा तो receiver एबल होना चाहिए उसको receive करने के लिए इधर उसकी identity हो या ना हो कि कभी भी receiver जो है sender की message की request जो है उसको deny नहीं कर सकता है कि उसका खंडन बिलकुल नहीं कर सकता अगर सेंडर चाहता है उसको send करना तो वो करेगा ठीक है इसका बहुत अच्छा एक्जामपल ना बताता हूं लाइक हम लोग किसी का call को block करते हैं यह WhatsApp में block करते हैं Facebook में block करते हैं ठीक है लेकिन वह block means हम लोग ऐसा नहीं कि वह receive नहीं हो रहा है प्रॉस के मैसेजेस भी receive होते है और उसके जो पोस्टो करना है वो भी होते हैं सब publi से दिए लेकिन सिर्फ और सिर्फ हमलोग's को शो नहीं होता है कि हम लोग को लगता है कि वह में send नहीं कर पा रहा ह। लेकिन हम मैं वह send कर सकता है लेकिन बस हमारे जो चैट में जैसा भी हम लोग का जो जहां पर भी मैसेज डिस्प्ले होता है वहां पर शो नहीं होता है उसको डिसेबल किया जाता है कि जैसा वाट्सअप में लोग करते हैं किसी को भी ब्लॉक कर सकते हैं तो जब ब्लॉक करते हैं तो क्या होता है जाए कि कोई भी परसण जैसे किसी भी सिंगल person को भॉट लाऄन कर सकता कुछ भी सिस्यड नहीं कर सकता तेεν हम उसके लिए सेबल हो जाते हैं और वह हमारे लिए के लेकिन जिसको हमने व्लॉक किया है वह हमें मैंसेज सेंड करना चाहते है तो भर सकता है हुआ है वो कर सकता है कि बस हमने ढिकता नहीं है इप टिक wanna के जो वहां होती सिम्ट 5000 होती है तिक है उसको दिसेबल कर दिया आंगा हाम ही है से कॉल वकिरा ब्लॉlares करते हैं तो तो भी हम लोग मेसेज़ लिवा है थो चुट फॉन का फीचर होता है उटा उट की पोण विचे के जो फिचर्स को ओता है कभी भींथ आप 2 कप कुई भी program as a नहीं कर सकता कि कोई भी मैसेश सेंड करना चाहता है और रिसीवर तो हम लोग जो सेंडर तो सेंड कर रहे हैं और रिसीव कर रहा है तो दोनों का प्रूफ होना चाहिए वह उत्राइज होना चाहिए उस नेटवर को यूज करने के लिए और वह उस प्रकार से कहीं पर भी मैसेज कर सकता है तो यहां पर हम लोग फोर पॉइंट्स रेखें प्राइवेसी मैसेज इंटिक्रिटी एंड पॉइंट अथेंटिकेशन एंड लास्ट वान इस नॉन रेकुडेशन